गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आशा करता हूँ आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। आज की इस ऑनलाइन क्लास में हम लोग देखने वाले हैं Lesson-17, जो कि हमारे Class-6 का ये सबसे आखिरी लेसन है, यानी कि इस लेसन के बाद पूरी तरह से समाप्त हो जाएगा सब्जेक्ट सिलेबस मेरा, राइट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Little drops of water, जो कि लेसन का नाम है little drops of water. That means होता है कि पानी की छोटी बूंदें, राइट। क्या लिखा हुआ है यहाँ पे ध्यान से देखो, Little drops of water, इसका मतलब पानी की छोटी बूंदें। लिटिल मतलब क्या होता है छोटी, ड्रॉप मतलब बूंदे और ऑफ वाटर मतलब कि पानी की, ठीक है। तो यहाँ पे देखो एक ये प्यारा सा अपना पृथ्वी है, अपना अर्थ है, ठीक है। अब चलिए यहाँ पे नीचे में देखते हैं क्या है। इस जो ये जो पोयम है इसके राइटर, इसके राइटर हैं इबेज, इबेंजीर कोभेम ब्रीवेयर, ठीक है। तो ये अंग्रेज़ लोगों का नाम भी बहुत ही अटपटा रहता है, राइट। तो घबराइए नहीं, आप लोग को इसको पूरी तरह से नई दिमाग में बिठा लेना है, ये जो नाम है, घबराने की बात नहीं है, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखिए लिटिल ड्रॉप of water, इसका हम लोग देखते हैं। लिखा हुआ है कि little drop of water little grains of sand. पहले इतने को समझते हैं, पानी की नन्ही बूंदें, पानी की छोटी बूंदें, राइट, और रेत के छोटे छोटे घन, है ना, रेत के छोटे छोटे कण जो होते हैं उसके बारे में। तो little drops of water little grains of sand, यानी कि पानी की छोटी बूंदें और रेत के छोटे छोटे कण, मेक the mighty ocean, महासागर का निर्माण करते हैं। हाँ बिल्कुल सही है। आप अगर समुद्र उड़ीसा या पुरी कहीं गए होंगे तो आप देखे होंगे कि छोटी छोटी बूंदें और रेत मिल करके महासागर का निर्माण कर देती है, है ना। तो यहाँ पे देखो एंड the pleasant land, और, और क्या, और इससे भी आनंददायक खुशहाल धरती का निर्माण करती है, है ना। तो देखो कितनी अच्छी बात है। अब आगे देखिए, little deeds of kindness little words of love, यानी कि दयालुता के छोटे छोटे कार्य, है ना, और प्यार के छोटे छोटे बोल और प्यारे छोटे छोटे बोल, ठीक है। लिटिल डीड्स ऑफ काइंडनेस, यहाँ पे ध्यान से देखो क्या लिखा हुआ है, little deeds of kindness little words of love, यानी कि जो दयालुता के छोटे छोटे कार्य हैं, जो काम है, है ना, और लिटिल वर्ड्स ऑफ लव और प्यार के छोटे छोटे जो बोल हैं, है ना, make our earth an Eden, जो हमारी पृथ्वी को एक मतलब स्वर्गलोक बना देती है, like the heaven over above, जो हमारी पृथ्वी को क्या बना देती है, स्वर्ग बना देती है, राइट। तो ये जो पोयम था ये बहुत ही सुंदर पोयम लिखा हुआ है, जो कि आप राइटर का भी देख सकते हैं, इब्नेंजर कोभम ब्रीवर, है ना, इब्नेंजर कोभम ब्रीवर, ये जो पोएम है, जो भी पोएट पोएम या पोएट्री होंगे ये, ठीक है। तो ये इन्होंने ये पोएम लिखा है, काफ़ी अच्छा पोएम है। तो बेटा आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले वर्ड मीनिंग लिख लेनी है। वर्ड मीनिंग के ठीक नीचे में आपको क्या करना है, ये जो वर्ड मीनिंग है इस वर्ड मीनिंग को भी लिखना है और अच्छे से याद करना है। उसके बाद क्या करना है, आप जहाँ पे स्टार्ट करेंगे ये आठ लाइन का जो ये पोएम है, इस इस पोएम को भी आप अपने नोट कॉपी में लिखेंगे, राइट, और राइटर का भी नाम, ठीक है। तो मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हाँ, एच डब्ल्यू आपका क्या रहेगा कि आपको ये पोएम और वर्ड मीनिंग को काफ़ी अच्छे से याद कर लेना है और इसके जो जो जिस तरह से अनुवाद किया है मैंने, जिस तरह से मैंने समझाया है उस तरह से आपको आ, समझ लेना है। अगर एक बार में समझ में नहीं आए तो दो बार तीन बार वीडियो को देखना है, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में एक नए ऊर्जा के साथ, एक नए एनर्जी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।